नमस्कार दोस्तों, आज बनाएंगे cheese Paratha. तो चलिए शुरू करते हैं cheese Paratha. यहाँ पे हमने ले लिया एक कप आटा, इस पर डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक और डाल देंगे हम एक चम्मच देसी घी। तो ये आ गया हमारा देसी घी एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही डाला हो। तो इसको अच्छे से मिला लेना है और क्या करना है, इसमें पानी डाल के बहुत अच्छा से गूंद लेना है। आटा को बहुत ज़्यादा टाइट करके नहीं गूंदना है, थोड़ा सा नरम होना चाहिए, क्योंकि कोई भी स्टफ अगर आप भर रहे हैं आटे में और स्टफ अगर के लिए आटा ज़्यादा टाइट बना दिया तो भरने के टाइम या बेलने के टाइम फट जाता है। तो हमेशा कोशिश कीजिए थोड़ा सा सॉफ्ट रखने के लिए, तो बहुत अच्छा से स्टफिंग होता है। ये देखिए आटा हमारा तैयार है। स्टोव को हम 10 मिनट के लिए साइड कर देते हैं, तब तक हम हमारा दूसरा मसाला तैयार कर लेते हैं। हमने एक बॉल ले लिया, इसमें थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ चीज़ ले लिया। हमने नॉर्मल चीज़ लिया हो, अगर आपको बहुत लचीला चीज़ पसंद है तो आप मोजरेला चीज़ यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा होता है। जस्ट थोड़ा सा नमक डालना है, क्योंकि चीज़ में ऑलरेडी नमक रहता ही है। तो हमने जस्ट थोड़ा सा नमक डाला हो और इसमें डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच Blackpaper, डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच Chilli Flakes, डाल देंगे थोड़ा सा mix Herbs और डाल देंगे हम यहाँ पे थोड़ा सा oregano, ये भी मिक्स oregano है, पिज़्ज़ा oregano. तो और डाल देंगे इसमें चॉप किया हुआ हमारा धनिया पत्ती, Coriander leaves. तो इसको अच्छा से हम मिला लेंगे, एक चम्मच से हल्के हाथ से अच्छा से मिला लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मिक्स हमारा तैयार है। इसका भी स्टफिंग करना है। तो क्या करना है, ये देखिए बहुत अच्छा से मिल गया है। और आटा को हल्का हाथ से और एक बार गूंद लेंगे हम। बहुत सॉफ्ट हो गया आटा, भरने में भी बहुत अच्छा रहेगा। तो इसका छोटे-छोटे लोइया बना लेंगे हम। तो छोटे-छोटे गोली काट लेंगे। आप अपने पराठा के साइज़ के हिसाब से काट सकते हैं, छोटे बड़े जैसे मर्जी।
तो हमारा गोली काट चुका है, इसको बस स्टफिंग करना है, ऐसे हाथ से घुमा के थोड़ा सा, नहीं तो आप बेल के भी लंबा करके फिर भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए बढ़िया से डालना है। cheese Paratha है तो चीज़ दिखना चाहिए, डालिए दबा के। ये देखिए ऐसे अच्छा से भरना है। बहुत ज़्यादा चीज़ हमने डाल चुका हूँ, लेकिन ये फटेगा नहीं क्योंकि इसका आटा जो है ये बहुत अच्छा से हमने गूंद लिया हूँ। तो हमेशा थोड़ा सॉफ्ट रखिए आटा, तो आप जितना भी भरे फटेगा नहीं। देखिए इस तरह से सभी गोली में डाल देना है अपना मिक्स किया हुआ चीज़। इस तरह से सब भर लीजिए। तो दोस्तों अगर मेरा रेसिपी अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करना ना भूलें। कमेंट में इस रेसिपी के बारे में ज़रूर लिखें, तो उसका उत्तर हम पूरा देने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे चूल्हा हम जला लिया और तवा को गर्म करने के लिए रख दिया। तो गोली को अच्छे से निकल के थोड़ा हल्के हाथ से ही बेलिए, बहुत दबाएंगे तो फट जाएगा। इस तरह से आटा लगा के एकदम राउंड शेप में बेल लीजिए। देखिए कितना अच्छा से बेल गया ना, कहीं फटा नहीं फटा, ये आटा के लिए होता है। तो बहुत अच्छे से बेल लिया और बहुत बड़ा भी बेल लिया। तवा हमारा गर्म हो चुका है तो इसको डाल देंगे तवा पे। जैसे एक साइड हल्का फ्राई हो जाता है तो इसको पलटी कर दीजिए और इसमें लगाइए बटर। आप चाहे तो देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, हम यहाँ पे बटर यूज़ कर रहे हैं। बहुत अच्छे से लगा लीजिए बटर को और एक बार पलटी करके दूसरे साइड में भी बटर अच्छे से लगा लीजिए। देखिए दोस्तों कितना अच्छा फूल गया।
बस इस तरह से साइड को अगर रोटी फूल जाता है पराठा तो साइड को अच्छा से दबा के पकाना है, क्योंकि साइड ऊपर आ जाता है तो अच्छा से पकेगा नहीं, बीच में लाल हो जाएगा, साइड कच्चा रह जाएगा। तो साइड को अच्छा से दबा के पकाना है बिल्कुल इस तरह से, तो साइड भी अच्छा पकेगा और कलर भी अच्छा आएगा, खाने में भी बहुत अच्छा रहेगा। तो देखिए हमारा पराठा तैयार हो चुका है। बस इसको खाइए, या तो चटनी के साथ खाइए, दही रायता के साथ खाइए, अचार के साथ खा सकते हैं, हरा चटनी के साथ भी खा सकते हैं, कैसे भी खाइए, बहुत मज़ा आएगा। पैक लंच में ले जाइए, टिफ़िन में ले जाइए, बच्चे को खिलाइए, बहुत खुश होगा। Thank you for watching. मेरा पेज को ज़रूर लाइक करें, फॉलो करें।